नमस्कार, फैमली फूड अड़ा में आपका स्वागत है, आज हम बनाएंगे अंडा करी, यह देखिए, देखने में कितना अच्छा लग रहा है, और खाने मुझसे ज़्यादा स्वादिश्ट है, पैन मेझा तेला अच्छी तरीकते से जर्म कर लेंगे, पैन में हम अपने अंडे को फ्राय करेंगे, अंडे को आप मीडियम फ्लेम पे लगाता है चलाती हो आज इसदुना हो देख से छाओं अखिए, आंडे को तब तब तक फ्राय करेंगे, जब तक यह ब्रान्ट नहों ओ आप देख सकते हैं अंडा हमारा कितने अच्छे से प्राई हो गया है अब इसको हम निकाल लेंगे डालेंगे जीरा जीरा इसके बन हम डालेंगे दो लाल मिट्स सुखे हुए इसको हम हल्का सा भून लेंगे देखे हमारा भून गया है इसके बाद हम डालें प्याज प्याज को भी हम बगाता है चलाते हुए भूनेंगे इसको आप अच्छी तरीके से भून लीजेगा अगर हमारा ग्राइंडर खराब हो तो भी यह काम कर जाता है इससरा आप बनाएंगे तो आसानी से बन जाएगा और यह हमने लिया है अध्रक प्लैसुन का पेश्ट और दोहरा मिट्स अब अपनी स्वाद के अंसार जैसे आप तीखा पसंद करते हैं या नहीं पसंद करते हैं आप से आप मिर्च की संक्या कम या जादा कर सकते हैं तेकि हमारा प्याज भून कर एक्तम तयार हो गया है आप इसमें हम डालेंगे टमाटर टमाटर हमारा टमाटर डल गया है अब इसमें हलका सा चलाने के बाद हम इसमें डालेंगे नमक नमक हम इसले डालते हैं टमाटर के बाद कि हमारा टमाटर जो है अच्छी तरीके से गल जाए देखिए और मेरे चैनल को आप लाइक से यह सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा कि हम लगातार इसको चलाते रहेंगे जब तक हमारा टमाटर गल नहीं जाएगा तब तक हम इसको चलाते रहेंगे कि मेरे हस्बेंट बना रहा है जो कि में नालविश नहीं खाती तो भी नालविश नहीं बनाते हैं कि हम लगाता है तमाटर को गलनी तक अच्छी तरीके से गलनी तक इसको लगाता है रही चलाती रहेंगे आधा चम्मच, खल्दी और कस्मिरी लाल मिर्च, गरम मसाला एक चम्मच, इसको आप अच्छी तरीके से चलाते हुए घून लेंगे गरम मसाला को पहले नहीं डालना चाहिए इसका स्वाथ नहीं आता है बाद में पहले डालने से उजल जाता है इसका स्वाथ अच्छी तरीके से खाने में आनी पाता है यह देखिए हमारा टामाटा रुपया जित्या से गल रहा है अब देख सकते हैं कि देखिए हमारा मसाला देखिए तैयार हो रहा है कि हम लगाता चलाते रहिए गाना जल जाएगा इसको अच्छी तरीके से हमको गलाना है तो इसमें हम डालेंगे आधा ग्लास पानी आप इसको लगातार चलाते रहिए देखिए हमारा मसाला जो है और अच्छी तरीके से घुननेगा आप इसको पानी डालके लगातार चलाते रहिए गा यह देखिए हमारा मसाला जो हमारा पानी पता नहीं चल रहा है उसमें मिल गया है अब देख सकते हैं अब इसमें हम जो अंड़ा फ्राइ किये थे उसको डालेंगे देखिए और अंड़ा डालने के बार आप इसको लगाता है चलाते रहिए गा इसमें हम कोई स्पेसल मसाले का यूज सुकर नहीं रहे हैं आप इक बार इसको बनाईए गा या आपको खाने बहुत ही स्वादिश लगेगा इसमें हम अपनी चाहिए अगर आपको ज्यादा गाणा चाहिए तो आप पानी हलगा रखिए गा अलका डालिये उसमें पानी देगे है सैं अब इसमें पूंश लगाता है चलाते रहिए अब बन के तयार हो जाएगा जाएगा तो आप इसको रोटी चावल के साथ सर्व करें धन्यवाद